Hello everyone, welcome to online prep. आप सभी स्टूडेंट्स की डिमांड पे आज के इस वीडियो में हम लोग subject combination के बारे में ए टू जेड जानेंगे। सारी जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को मिल जाएगी कि किस सब्जेक्ट में कौन सा कॉम्बिनेशन होना चाहिए, साथ ही साथ यूपी टीजीटी में क्या कॉम्बिनेशन चाहिए होता है, केवीएस जेएनवी मतलब स्टेट गवर्नमेंट में क्या कॉम्बिनेशन चाहिए होता है और सेंट्रल गवर्नमेंट में क्या चाहिए होता है, इसके बीच में अंतर क्या है। तो सबसे पहले आप लोगों को कॉम्बिनेशन बताने से पहले दो चीज़ जान लीजिए कि जो subject combination होता है वो सिर्फ और सिर्फ टीजीटी मतलब ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए ही इंपॉर्टेंट होता है। प्राइमरी में कॉम्बिनेशन की ज़रूरत नहीं होती है। और पीजीटी मतलब इलेवन ट्वेल्थ के टीचर बनने के लिए आप जिस सब्जेक्ट से पीजी किए रहते हैं, एमए, एमएससी, एमकॉम, आप उस सब्जेक्ट के टीचर बनते हैं। लेकिन क्लास सिक्स से लेकर टेंथ तक के टीचर बनने के लिए आपके कुछ विषयों में subject combination होना जरूरी होता है, मस्ट होता है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे हिंदी को लेकर। यहाँ एक चीज़ और ध्यान रखेंगे कि यूपी टीजीटी में कुछ कुछ कॉम्बिनेशन अलग हो जाते हैं किसकी तुलना में, केवीएस में, केंद्रीय विद्यालय संगठन या जेएनवी या आर्मी स्कूल जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब होती है। टीचर्स की जॉब यूजुअली सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों की आती हैं, तो उसमें थोड़ा सा अंतर हो जाता है। सबसे पहले हम लोग यूपी टीजीटी का जानेंगे कि यूपी गवर्नमेंट क्या डिमांड करती है, किस subject combination की डिमांड करती है। देखिए, आप उसी सब्जेक्ट में टीचर बनते हैं जिसमें आपका graduation है। ध्यान रखेंगे, जिस सब्जेक्ट में आपका graduation रहता है, आप BEd जब कर रहे होते हैं तो वो भी BEd में उस सब्जेक्ट को ले लेते हैं, तभी आप टीचर बनते हैं। और इलेवन ट्वेल्थ का कोई रोल नहीं होता है, इस चीज़ को आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। जिनका graduation में हिंदी है तो हिंदी के साथ संस्कृत होना अनिवार्य है। ये जो कटिंग मैं लगाया हूँ ये यूपी टीजीटी की कटिंग है और इसका लिंक जो होगा वो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहां से आप वेरीफाई भी कर पाएंगे। तो अगर आपका हिंदी और संस्कृत कॉम्बिनेशन नहीं है, मतलब हिंदी के साथ आपने संस्कृत नहीं पढ़ा है, अगर आपने तीनों साल तक पढ़ा है तो वो भी ठीक है, या अगर आपका हिंदी ऑनर्स है और दो साल तक संस्कृत पढ़ा है आपने तो वो भी चल जाता है। यहाँ पे ये मैं बात कर रहा हूँ यूपी टीजीटी की, ये ध्यान रखिएगा। अभी हम लोग फिर सेंट्रल गवर्नमेंट में बात करेंगे कि वहाँ क्या अंतर आता है। उसके बाद सबसे जो ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं वो आता है सोशल स्टडीज़ या सोशल साइंसेस, सामाजिक विज्ञान को लेकर कि सर मेरा ये सब्जेक्ट है तो क्या मैं टीजीटी सामाजिक विज्ञान से दे सकता हूँ। तो ध्यान रखिएगा, ये तीन चार सब्जेक्ट आपको दिख रहे होंगे, इन चार सब्जेक्ट में से कोई दो आपके graduation में होना चाहिए यूपी टीजीटी के लिए। जैसे आपका अगर इतिहास, जैसे फाइनल ईयर में आप होंगे तो फाइनल ईयर में यूजुअली दो सब्जेक्ट होता है, ऑनर्स होंगे तो आपका एक सब्जेक्ट कोई होगा और उसके साथ graduation में जो दो साल आप पढ़े होंगे इनमें से कोई एक होना चाहिए। I hope आप इस चीज़ को समझ पा रहे होंगे। जैसे मान लीजिए जो लोग graduation दो सब्जेक्ट से किए होते हैं यूजुअली स्टेट यूनिवर्सिटीज़ में, वहाँ पे आप देख पाएंगे।
अगर आपने पॉलिटी और ज्योग्राफी आपका सब्जेक्ट, तो ये भी आप उसके लिए एलिजिबल हो जाते हैं। पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स है या ज्योग्राफी और हिस्ट्री है, मतलब इन चारों को में से दो कोई भी एनी टू सब्जेक्ट अगर आपका है तो आप यूपी टीजीटी के लिए सामाजिक विज्ञान सब्जेक्ट से एलिजिबल हैं, योग्य हैं। उसके बाद विज्ञान की बात आती है, तो जब विज्ञान की बात आएगी तो विज्ञान में आपका जो बीएससी होगा, बीएससी होगा जो, वो आपका दो सब्जेक्ट उसमें होने चाहिए, भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान। मतलब केमिस्ट्री फिजिक्स से ही अगर आप बीएससी किए रहेंगे, मतलब आपके बीएससी फाइनल ईयर में इन दो सब्जेक्ट रहेंगे। अगर ऑनर्स भी है, मान लीजिए फिजिक्स ऑनर्स है आपका, तो केमिस्ट्री आपने दो साल तक पढ़ी है तो आप एलिजिबल होंगे यूपी टीजीटी विज्ञान के टीचर बनने के लिए, साइंस का टीचर बनने के लिए। ध्यान रखिएगा, साइंस का टीचर बनने के लिए फिजिक्स और केमिस्ट्री मस्ट हो जाती है। जीव विज्ञान की अलग, यहाँ पे क्या होता है, विज्ञान का एक अलग पोस्ट है और यूपी गवर्नमेंट में, और आपको बायोलॉजी के अलग टीचर का रिक्रूटमेंट होता है। तो बायोलॉजी के लिए क्या चाहिए होता है, बॉटनी और जूलॉजी में आपका बीएससी होना चाहिए। जैसा यहाँ पे लिखा भी है, आप देख सकते हैं, जंतु विज्ञान और वनस्पति विज्ञान में जब होगा तो ये कॉम्बिनेशन सिर्फ और सिर्फ चार सब्जेक्ट के हैं। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, जब आप यहाँ देख पाएंगे तो ये जितने भी स्टार लगे हैं जिन सब्जेक्ट में, सिर्फ इनमें कॉम्बिनेशन की आवश्यकता होती है। अदरवाइज जो बाकी सब्जेक्ट हैं, जैसे मान लीजिए किसी ने संस्कृत पढ़ा है graduation में, तो संस्कृत का टीचर बन जाएगा, उसको कोई भी ऐसे अनिवार्य सब्जेक्ट या कॉम्बिनेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे मैथ्स है, जिसने graduation में मैथ्स पढ़ा है वही मैथ्स का टीचर बनेगा। सिर्फ और सिर्फ जो चार थे उसके बारे में मैंने बता दिया। अब आप पूछेंगे सर हिंदी के साथ संस्कृत क्यों अनिवार्य रखा गया है, तो ये इसलिए रखा गया है कि जब आप रिक्रूटमेंट होता है तो हिंदी जो है यूपी गवर्नमेंट में या यूपी बोर्ड के सिलेबस में, वो हिंदी के साथ ही साथ संस्कृत का भी एक पोर्शन होता है, तो इसलिए ये अनिवार्य है। अब बात आती है, ये तो हम लोगों ने देखा यूपी टीजीटी की बात देखी, अब हम लोग ये सेंट्रल गवर्नमेंट की बात देखते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट में ये अनिवार्यता नहीं होती। अगर आपका हिंदी में graduation है तो आप हिंदी के टीचर बन सकते हैं, वहाँ संस्कृत की अनिवार्यता नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ये मैं सेंट्रल गवर्नमेंट का कॉलम बना दे रहा हूँ। लेकिन सामाजिक विज्ञान मतलब सोशल साइंसेज या सोशल स्टडीज़ का टीचर बनने के लिए ये कॉम्बिनेशन मतलब किसी दो का सब्जेक्ट होना चाहिए, ये वहाँ पर भी अनिवार्य है। मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब में भी अनिवार्य है, चाहे वो के वी एस हो, जे एन वी हो या आप आर्मी स्कूल हो या कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट का जो मतलब वैकेंसीज आती हैं उसके लिए। यहाँ पे आप देखेंगे वहाँ पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब आती है उसमें बायोलॉजी के लिए अलग से वैकेंसी नहीं होती है, सिर्फ और सिर्फ आपकी साइंस से होती है। और साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी अगर आपने पढ़ा है तो आप एलिजिबल होते हैं साइंस का टीचर बनने के लिए। इनमें से कोई फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी या जूलॉजी जो भी आप पढ़े होंगे, मतलब इन दोनों को मिलाकर एक विषय हो जाता है साइंस, वहाँ पे दो विषय नहीं होता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। जैसे जिन स्टूडेंट्स का कॉम्बिनेशन नहीं है तो वो परेशान इसलिए नहीं होंगे एक सब्जेक्ट से कहीं कहीं पे होता भी है, जैसे संस्कृत जिनको करना होगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। या अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप बाकी सेंट्रल गवर्नमेंट के जॉब को देख ही सकते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई कर ही सकते हैं। तो परेशान नहीं होना, जो लोग graduation कर चुके हैं आप तो उसको चेंज नहीं कर सकते हैं, कहीं कहीं पे एक सब्जेक्ट से होता है लेकिन वो बहुत ही टाइम टेकन होता है। तो यहाँ आप लोगों ने देखा कि हम लोगों ने इस वीडियो में subject combination को बिल्कुल डिटेल से मैंने कोशिश की आप लोगों को बताने की। फिर भी किसी का डाउट हो, एक और चीज़ कि इसमें बहुत से स्टूडेंट्स हमारे ऐसे हैं जो लोग बोल रहे थे कि जो लोग भी वाणिज्य मतलब कॉमर्स और एग्रीकल्चर के हैं, ये भी टीजीटी में ही आता है, लेकिन इसमें पोस्ट कम आती है और सिर्फ नाइन्थ और टेंथ में ही ये रिक्रूटमेंट होता है, नाइन्थ और टेंथ के लिए ही। जैसे सिक्स्थ में एग्रीकल्चर नहीं पढ़ाया जाता है, कॉमर्स भी नाइन्थ से शुरू होता है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, इसके कमेंट बहुत आ रहे थे तो मैंने सोचा इसमें ऐड करा दूं। तो I hope आज की ये जानकारी subject combination की आप लोगों को समझ में आई होगी। इसी के अकॉर्डिंग आप लोग फ्यूचर में प्रिपरेशन करें और इस चीज़ को ध्यान में रखें। और कोई इन्फॉर्मेशन और कोई अपडेट चाहिए तो आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखें, मैं कोशिश करूंगा कि उस पर as soon as possible video बना के आप लोगों को प्रोवाइड की जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.